हेलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, तस्वागत आप सब का एक और नी वीडियो में, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं debit card और credit card के usages की, कि क्या-क्या इनके फायदे हैं, क्या-क्या नुकसान हैं, और कैसे हम इनको एक authentic way में use करके long term के लिए बहुत ही कि Asian countries में, India, Pakistan और हमारी उदरवाली countries में, हम normally जब भी कोई भी चीज purchase करते हैं, तो हम hard cash use करते हैं, 100 का note, 20 का note, 50 का note, 200 का note, पैसे दो, अपनी चीज ले लो, लेकिन यहाँ पे यह जो transaction का scene है, यह बिलकुल different है, यहाँ पे normal लोग जो है, वो 90% की जो transaction है, वो इन दो card से करत हैं, ऐधर debit card, या फिर credit card, ऐसा क्यों है, क्या कि इनके फाइदे और नुकसान है, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, यह debit card की, तो debit card हम ATM card से normally बोल सकते हैं, हमारी countries में होते है, ATM machine लगी होई है, डालो, pin डालो, पैसे निकाल लो, और use कर लो, यह काम करता है, उसके साथ में यह क्या करता है, कि अगर आपके खाते में पैसे हैं, और आपके किसी भी जगा पे shopping करने जा रहे हैं, तो आप इसको tap कर सकते हो, tap करेंगे, आपके जो भी आपके account में पैसे होंगे, वो उस में से काट लेंगे, यह हो गया debit card, यह भी इसके comparatively बहुत कम use होता है, यह जो card ह यह जान आपकी, Canada में इसके बिना आप अधूरी है आपकी जिंदगी, तो credit card के क्या क्या फायदे, क्या क्या नुकसान है, वीडियो में बताने वाला हूँ, mind blowing है, बिल्कुल skip मत कीजेगा, सबसे पहला फायदा, जब भी आप किसी भी account में अपना जो account है, वो open करवाते हैं तो आपको एक credit card मिलता है, उसके साथ में वो आपको एक limit देते हैं, कि इतने पैसे तक आप इसमें monthly use कर सकते हैं, let's say, मेरा Scotia का card है, मुझे 1000 की limit है, 1000 dollar मैं month में use कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि मुझे pay करने पड़ेंगे, मुझे pay करने पड़ेंगे, लेकिन वो मुझे advance मे दे देते हैं, कि आप 1000 dollar use कीजिए, जब आपके पास आएंगे, आप pay कर देना, क्या इसका फाइदा है, मैं समझाता हूँ आपको, मैं as a student हूँ, मेरी जो pay है, वो by weekly आएगी, तो हफते के बाद में मेरी pay आती है, let's say, मैंने एक तरीक को job start की, 14 को मेरी pay आएगी, दो हफते लेकि, लेकिन मुझे तीन तरीको या चार तरीको books करीदने पड़ गई, या grocery लेके आनी है, या fuel लेके आना है, या कुछ भी करना है, तो मेरे को 200 dollar चाहिए, मेरे पास तो है नहीं, पैसे जो भी आएंगे, वो मेरे account में आएंगे, तो तब उस time पे मैं एक credit card यूज जब मेरी 14 को pay आएगी, तो मैं उस में से अपने जो 200 dollar है credit card के उपे कर दूँगा, as simple as that, तो ये 1000 dollar जो आपको मिलता है, एक बहुत ही बड़ा benefit है, उन लोगों के लिए जो के एक बहुत ही tight budget में काम करते हैं, limited salary आती है, तो ये हम use कर सकते हैं, बहासानी से, उसके बाद में जी scene points, scene points क्या होते हैं, कि जितना आप इसको credit card को use करोगे, उतने आपको points मिलते जाते हैं, आपके scene points आपके account में add होते हैं, तो वो scene points आप use कर सकते हैं, कोई movie के ticket करीदने के लिए, कहीं भी shopping करने के लिए, normally I think 1 dollar का 1 scene card आपको मिलता है, अगर आप 100 dollar use करेंगे, तो शायद आपको 100 scene card, I'm not sure, but 90% sure के ऐसा ही है, तो आप movie ticket के, मतलब के वहाँ पे transaction करते हैं, वो card, scene points की, या फिर कोई भी आपको shopping, बहुत सारे जो shopping malls हैं, वो accept करते हैं, scene points, तो वहाँ पे जाके उनको use कर सकते हैं, इसके बाद में आती है, जी के आप अगर limit में अपनी जो, जैसे क कर दिया within a limit of 20 days or 30 days, I'm not sure, एक महीने की limit के अंदर-अंदर आपने वो pay कर दिया, तो कोई भी interest आपका नहीं लगेगा, आपको zero interest पे thousand dollar मिल रहा है, और क्या चाहिए, तो आप वो use कर सकते हैं, इसके बाद में जो सबसे important चीज है, वो है, credit score, अपने बहुत लोगों ने सुन होगा, अपने दोस्तों से, अपने friends relative से, के credit score बहुत important है Canada में, credit score क्या होता है basically, credit score आपकी loyalty check करता है, आपका एक standard check करता है Canada में, आपने 200 dollar pay कर दिया, आपने एक महीन में pay नहीं गिया, तो वो आपका जो credit score है, वो बहुत कम होता चला जाएगा, इससे bank को पता चलता नहीं है, के आप अपने time पे अपनी payments कर सकते हैं, on the other hand, अगर आपने 200 dollar use किया, अगले दिन आपने pay कर दिया, या जब आपकी salary है, तुरंत आपने pay कर दिया, उससे क्या होता है, के आपका credit score build होता है, यहां पे मैं दिखा रहा हूँ, अपना credit score जो भी मेरा है, यह देखे, में ही अपना जो bill है, वो pay कर देता हूँ, तो मैं safe side पे चल रहा हूँ, इसके साथ में ही, इसका क्या फाइदा है, देखे, Canada में लोग आते हैं, तो अपना घर plan करते हैं, के long time के लिए मुझे घर लेना है, या फिर गाड़ी लेनी है, या कोई भी ऐसी, जो भी चीज़े है बड़ी, तो वो जब भी आपने purchase करती है, आपके पास कितने भी पैसे है cash में, लेकिन normal cases में आपका credit score चेक होता है, अब एक 2,00,00 का घर है, 2,00,00 का घर है, तो आपके पास अगर पैसे नहीं है, तो आप bank से loan लेंगे, लोन लेने के लिए वो सबसे important जो document है, वो आपका द इसका मतलब आपका जो credit score है, वो अच्छा होगा, तो अच्छा credit score होना Canada में is must, बहुत ज्यादा important है, अगर आप यहाँ पे long term रहने का plan कर रहे हैं, तो time to time अपनी payments जो है वो pay कीजिए, thousand dollar use कीजिए, तो यह जी, मोटे-मोटे जो भी इसके फाइदे credit काट के वो हैं, अब कर लेते हैं, जी, ulti side की, क्या-क्या नुकसान है, normally high interest rate, अगर आपने वो time में pay नहीं किया, तो almost आपको 20 और 22% तक का आपको interest देना पड़ सकता है, 100 dollar आपने यूज किया, अगर आपने वो within a limit नहीं pay किया, आपको 120, 122, 125 dollar देने पड़ेंगे, 20-22% का interest आपको देना तो बच के रहिए इस चीज से, और secondly fraud, बहुत ज्यादा fraud होते हैं, आपको call आती रहते हैं, आपका credit card यहां use हुआ, वहां use हुआ, या किसी भी बहाने से, जैसे के इंडिया में scam चलते रहते हैं, करनेडा में भी ऐसा होता है, आपसे credit card का number पूछते हैं, यह पूछते हैं, जो first जाते हैं, वो बिचारे फिर उनका account खाली हो जाता है, इसके बाद में अगर आप time to time pay नहीं करते हैं, तो जी आपका जो bank है, वो आपको red listed कर देता है, आपके नाम, आपका detail, वो सारे के सारे एक red list में डाल देते हैं, जिससे आप कोई भी loan pass नहीं करवा सकते हैं, आपके अगर दूसरे bank में भी आप account open करवाने जाएंगे, कहीं ना कहीं वो आपका उस पे भी bad impact डालेगा है डालेगा, तो I hope कि ये सारी के सारी जो चीजें हैं, वो आपके समझ आई होंगी, और आप इन चीजों का ध्यान रखते हुए, credit और debit card को Canada में आके use करेंगे, केनल को subscribe मत करना भूलें, क्योंकि आने वाली वीडियो बहुत ही ज्यादा informative, बहुत ही ज्यादा अच्छी होने वाली हैं, तब तक के लिए all the best, और Canada आईए, अपना feature बनाईए